नमस्कार दोस्तों, मैं किशोर कुमावत आपका प्रतिज्ञा क्लासेज के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी दोस्तों का हार्दिक स्वागत करता हूं। तो दोस्तों आज मैं फिर आपके साथ एक नई खुशखबरी के साथ हाजिर हुआ हूं। आज अपन बात करेंगे आपके agriculture के अंदर एक नई भर्ती आई हुई है। दोस्तों agriculture के अंदर नित्य नए दिन आपके पास भर्ती आई जा रही है। तो अब एक जो नई भर्ती आई है उसके बारे में अपन बात करते हैं। भर्ती आई है दोस्तों आपकी APEDA के अंदर। किसके अंदर आई है? APEDA के अंदर आपकी एक नई भर्ती आई है, जिसमें दोस्तों आपके जो पोस्ट है वो पोस्ट कौन सी है? असिस्टेंट मैनेजर की। ठीक है, आपके साथ बात कर लेते हैं। ये एक APEDA के अंदर आपके भर्ती आई हुई है। जो पोस्ट का नाम है वो असिस्टेंट मैनेजर की पोस्ट है। दोस्तों ध्यान रख लेना, पोस्ट कौन सी असिस्टेंट मैनेजर की है। जो एज लिमिट है वो तीस साल है, मतलब तीस साल के बाद वाला बंदा वो आपके इस पेपर नहीं दे सकता है। इसके बाद नंबर ऑफ पोस्ट कितनी है? पाँच पोस्ट है इसके अंदर। और असेंशियल क्वालिफिकेशन या एक्सपीरियंस कितना मांगा गया है तो देखो असेंशियल क्या है, एक तो बैचलर डिग्री होनी चाहिए इन्हें agriculture, मतलब बीएससी होनी चाहिए agriculture के अंदर, हॉर्टिकल्चर के अंदर, वेटनरी के अंदर, फूड प्रोसेसिंग के अंदर, foreign trade, plantation management and degree in the above field. Example जैसे agriculture management from the recognise university institute, मतलब इनके अंदर बीएससी की डिग्री इन सेगमेंट के अंदर। इसी के साथ जो एबीएम होता है जिसको अपन एग्री बिजनेस मैनेजमेंट बोलते हैं, वो भी आपके इसके अंदर डिग्री कोई रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी है वो चल जाएगी। इसी के साथ उसके अलावा प्रेफरेंस किसको दी जाएगी तो ध्यान रख लेना, डिजायरेबल क्या रहेगा कि जिसके पास मास्टर की डिग्री है, भाई जो मैंने आपको ऊपर ये फील्ड बताया agriculture, हॉर्टिकल्चर या वेटनरी, अगर इनके अंदर आपने एमएससी कर रखी है और साथ में अगर आपने अपने जो जर्नल है, जो आपके क्या बोलते हैं पेपर है, वो पेपर अगर आपके इंटरनेशनल जर्नल में पब्लिकेशन हो रखे हैं तो आपको प्रेफरेंस दी जाएगी। ये डिजायरेबल क्वालिफिकेशन रखी गई है। ठीक है, इसके बाद अपन आगे चलते हैं और इसके अंदर बात करते हैं। तो इसके अंदर दोस्तों ये एज रिलैक्सेशन की बात है, भाई किस कैटेगरी को कितना एज रिलैक्सेशन दिया गया। इसके साथ ही इसके अंदर दोस्तों जो फार्म फीस है वो आपके तीन सौ रुपये रखी गई है। फार्म की फीस कितनी है दोस्तों? तीन सौ रुपये फार्म फीस है। इसके अंदर जो आपके जिनको ये फीस किससे है, मतलब कौन से बच्चे हैं जिनको छूट दी गई है फीस के अंदर, तो ध्यान रख लेना फीमेल, एससी, एसटी और पर्सन विद बेंचमार्क डिसेबिलिटी। तो जो बच्चे मतलब जो फीमेल है या एससी एसटी से बिलोंग कर रहे हैं या जो डिसेबल है उनको इस फीस में छूट दी गई है, उनको फार्म की फीस नहीं लगेगी। ठीक है, जो आपके जनरल या ओबीसी कास्ट के बच्चे हैं उन्हीं को फार्म फीस लगेगी और फार्म फीस कितनी है? तीन सौ रुपये। ठीक है, आगे बात कर लेते हैं इसके अंदर। अब इसके अंदर आपका पेपर का पैटर्न क्या रहेगा तो देख लेना दोस्तों, पैटर्न आएगा वो आपके सौ नंबर का, मतलब सौ नंबर का पेपर होगा, जिसके अंदर देखो सबसे पहले जनरल अवेयरनेस, इंग्लिश और रीजनिंग के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होंगे, बीस क्वेश्चन होंगे और एक क्वेश्चन का एक नंबर होगा और टोटल कितने बीस मार्क्स का होगा। उसके बाद APEDA and agriculture export related, मतलब APEDA और जो अपना एक्सपोर्ट होता है, निर्यात होता है, उसके बारे में आपके कितने तीस क्वेश्चन आएंगे, तीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होंगे और एक क्वेश्चन एक मार्क का, तो टोटल कितने तीस मार्क का हो गया। उसके बाद question from the subject concern at degree level, मतलब जिस जिस सब्जेक्ट के अंदर आपने डिग्री गई है उससे रिलेटेड आपके कितने क्वेश्चन आएंगे, तीस क्वेश्चन आएंगे और वो भी ऑब्जेक्टिव टाइप के होंगे और प्रत्येक क्वेश्चन कितने नंबर का होगा, एक नंबर का कितने हो गए? तीस नंबर। इसके बाद दोस्तों ऐसे राइटिंग एंड वो आपके ऐसे राइटिंग हो गया जिसमें आपको दो ऐसे लिखने होंगे और एक ऐसे के नंबर कितने होंगे? दस नंबर। तो दो ऐसे के नंबर कितने होंगे? बीस। और ये आपका कहता होगा डिस्क्रिप्टिव टाइप का होगा। इसके अंदर आपको दोस्तों ये नंबरिंग का सिस्टम दे रखा है, क्या कुछ रहेगा, ठीक है। उसके साथ देखो पच्चीस percent negative marking for every wrong question, मतलब कि सही क्वेश्चन का एक नंबर मिलेगा तो उसका जो पच्चीस अगर आप गलत कर रहे हो तो उसका पच्चीस परसेंट आपके काट लिया जाएगा, ठीक है। तो ये इसके अंदर सारा कुछ है। इसके अलावा जो रिटर्न टेस्ट होगा वो दिल्ली एनसीआर के अंदर ही आपका होगा। कहाँ पर होगा? दिल्ली एनसीआर के अंदर ही होगा। इसके अलावा फार्म भरने की लास्ट डेट क्या है, तो ध्यान रखना फार्म भरने की जो लास्ट डेट है वो है सात नवंबर दो हज़ार तेईस। फार्म भरने की जो लास्ट डेट है वो ध्यान रख लेना कब है, सात नवंबर दो हज़ार तेईस है वो फार्म भरने की लास्ट डेट है, ठीक है। इसके अलावा जो आप फोटो चढ़ाएंगे वो फोटो कितने की होनी चाहिए, बीस से पचास के बी की होनी चाहिए और इतने वेट्थ के अंदर होनी चाहिए, ठीक है। साढ़े तीन सेंटीमीटर से साढ़े चार सेंटीमीटर की होनी चाहिए, ठीक है दोस्तों। तो तैयारी में जुड़ जाना है, बहुत ही अच्छी पोस्ट है, इस पोस्ट को आपको छोड़ना नहीं है, ठीक है दोस्तों। ऐसे मौके बार बार नहीं आता। इसी के साथ जय हिंद दोस्तों।